पोर्टर कभी भी ओवरवेट या कस्टूमर के कहने पर अपने राइडर्स की आईडी सस्पेंड नहीं करता हेलो शुक्रबानी मैं हुससनी और आप देख रहे हैं रोचकत थे टीवी और हो चुकिए हमारी एक और शांधार सी वीडियो को शुरुआत आप अगर एक पोर्टर पार्टनर हैं या फिर बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत important होने वाली है आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि आप अपनी पोर्टर आइडी को suspend होने से कैसे बचा सकते हैं 3-4 कारणों के वज़े से आपकी आईडी सस्पेंड हो सकती है कई राइडर्स ने मित फैला रखा है कि अगर आप ये करोगे तो आपकी आईडी बंद हो जाएगी ये नहीं करोगे तो ऐसा हो जाएगा तो ये सारी चीज़े मैं इसी वीडियो में किलियर कर दूँगा आईडी सस्पेंड होने से बचने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है ABRTG अगर आप इसे समझ गे तो आपकी आईडी कभी भी बंद या सस्पेंड नहीं होगी ABRTG की फुल फॉर्म होती है हिंदी में इसका मतलब होता है किसी भी पार्सल को स्विकार करना पर उसे पूरा ना करना ABRTG को एक्जांपल के तौर पर संजे तो अगर आपके एप में कोई पार्सल आता है आप बिना देखे उसे एक्सेप्ट कर लेते हो तो फिर आपको लगता है यार मैंने गलती से एक्सेप्ट कर लिया और मुझे जिस जगे जाना नहीं मुझे वहां जाना पड़ेगा पार्सल का साईज बढ़ा है आप इस चक्कर में उस पार्सल को कैंसल करते हो अगर आप जैसी cancel करते हो तो customer को क्या है वो दुबारा बुक करना पड़ता है customer दुबारा बुक करेगा तो customer का time भी खराब होता है और company के साथ experience भी खराब होता है तो इस condition में आप बार बार यही गलती करते रहोगे तो company दोरा आपकी ID temporary या permanent suspend कर दी जाती है ID suspend होने से बचने के लिए क्या करें आपकी app में जब भी कोई parcel आता है तो उसको अच्छी तरह है देखने जल्द बाजी ना करें अगर आप जल्द बाजी में कोई order accept भी कर लेते हो तो उसे पूरा जरूर करें अपनी मर्जी से कोई decision ना ले porter support से contact करें जैसा वो बताते हैं वैसा वैसा आप करते जाएं आपकी ID कभी suspend नहीं होगी जैसे आप कोई parcel पिक करने गए parcel overweight है या oversize है तो इसकी जानकारी आप porter support में दें अपनी मर्जी से कोई decision ना ले इस condition में होगा कि आप porter support वाले आपकी बात सुनेंगे और समझ के आपका वहीं से order cancel करेंगे और आप अगर उस parcel को pick करने एक किलोमेटर से जादा गए हो तो आपको 20 रुपे goodwill के भी मिलते हैं और वहीं आपकी ID पर भी कोई फरक नहीं पड़ता अब कुछ ऐसे myth अफ़वाओं के बारे में बात करते हैं कि राइडरों को लगता है कि हमारी ID इस वज़े से suspend होगी है जबकि ऐसा कुछ होता नहीं है जैसे आपने कोई parcel accept किया और किसी वज़े से उसे cancel कर दिया आपको लगता है कि customer ने complain कर दी जिसके कारण आपकी ID suspend कर दी गई है तो ऐसा नहीं है customer के कहने पर porter अपने partners की ID कभी बंद नहीं करता ना ही कोई penalty लगाता है आप अपनी तरफ से cancel करते हो तभी आपके साथ ऐसा होता है और एक भाई बता रहे थे कि मैं overweight parcel नहीं ले गया इस वज़े से मेरी ID suspend कर दी गई तो भाई ये वी एक अफवा ही है अपनी तरफ से कभी A, B, R, T, G मत होने दो accept करके refuse ना करो तो आपकी ID कभी suspend नहीं होगी एक condition ये भी होती है आपने कोई order accept किया और आप pick up location पे पहुँच गये और customer ने वो order cancel कर दिया पांच मिनिट में आपको customer care पे बताना होता है कि भाई मैं ऐसे ऐसे order लेने आया था और हमारा order customer ने cancel कर दिया गया है आप अगर वो pick up दूर से लेने गए हो एक किलोमेटर से उपर तो आपको इस condition में भी goodwill मिलती है कई rider क्या करते है order miss नहीं करने की बजाए order accept करके cancel करते है मिस करने से होता है कि आपकी app में कुछ minute का timer लग जाता है आप कुछ देर बाद order accept कर पाते हो इससे बचने के लिए accept करके cancel करते है भाई बार बार ये accept करके cancel करते रहोगे तो आपकी ID ही suspend हो जाएगी अगर आप कोई parcel accept करके pick up के लिए जा रहे हो आप traffic में फस गए या गाड़ी पंचर हो गई किसी भी personal region की वज़े से आप late हो रहे हो तो सबसे पहले customer को call करके इसकी जानकारी दे और साथ ही porter support पे भी इसकी जानकारी दे दे ताकि इससे होगा क्या customer वो parcel cancel नहीं करेगा देरी होने की वज़े से और साथ ही आपने support पे भी बताया अगर customer वो order cancel भी करता है और आप pick करने गए हो 2-3 km तो आप support पे वापिस बात करोगे तो आपको pick up पे जाने की good will मिल जाएगी porter कभी भी overweight या customer के कहने पर अपने riders की ID suspend नहीं करता AB RTG जादा होने की वज़े से ही आपकी ID suspend होती है किसी rider ने customer के साथ कुछ जादा ही misbehave कर दिया इस वज़े से भी आपकी ID suspend हो सकती है I hope आपके सारे doubt clear हो गए होंगे अभी भी कोई doubt बाकी है तो आप comment कर दो मैं doubt clear कर दूँगा comments में तो इस वीडियो को हम यहीं add करते हैं इस वीडियो से लेटिड आपका कोई भी doubt कोई भी सवाल पूछना चाते तो आप comment कर देना मैं comment का जवाब दे दूँगा आभी के सब्सक्राइब करते जाना see you in the next वीडियो ठाडा